कि वेल्कम टू माई चैनल प्रोफिट एंड लोज में आपका स्वागत करता हूं आज हम बात करेंगे मैक्स इंडिया के बारे में मैक्स इंडिया का जो सेर प्राइस है इकातर रुपे पैसर पैसे है इस सेर ने जो इसकी डे की क्लोजिंग थी वह इकातर रुपे यहां मैंने ओरीडी ओपन किया टिककट आयए पर सबसे पहले फाइनस के उपर आते हैं अब आपके सामने 2020 और 2021 कम देखते हैं फाइनस एर अब यहां पर जो 2020 में इसका टोटल रिवेन्य हुआ वो 74 क्रोड़ है और 2021 में बढ़के एक सो उनस्तिक रोड हो गया और नेट इंकम आप देखोगे यह 2020 में भी घाटे में थी और 2021 में भी घाटे में पर इनका घाटा कम हुआ है अब देखते हैं एक बार होल्डिंग कि पर्मोटर की देखते हैं यहां पर यह काफी अच्छा हुआ कि पर मोटर पार 40-40 परसंट होल्डिंग है और पर मोटर की अगस्त में इसने करीब 30% holding गिरवी रखी थी उस सारी holding इसने buyback करी है और आज की date में company के पास जो 40% holding पड़ी है वो पूरी पूरी अपनी उसकी है एक भी पसंद holding उसमें से गिरवी नहीं है उसके बाद देखते हैं mutual fund mutual fund की holding वैसे भी 0.7% थी वो भी holding निकाल चुगा है उसके बाद DI की holding, DI के पास करीब 3% holding पड़ी है FI के पास एक time of 36% holding थी जो अब घटके 6.1% रहागी है मतलब FI लगतार इसमें पैसा निकाल रहा है अपना उसके बाद देखते हैं retail की और जितनी holding FI की खतम हो यह रहा है उस सारी holding आई है retail के पास अब हम बात करते हैं इसके level के उपर अब देखो company को last two years देखो loss में यह company पर यह काफी अच्छा है कि promoter ने जो अपनी holding थी जो उसने गिरवी रखी थी उसे buyback कर रहा है अब एक बार देख लेते हैं इसके level के उपर अभी इस condition में जो उसका price 81 रुपे 50 पैसे है और यहां पर यह support आ रहा है करीब यह 81 रुपे का support ही आ रहा है पर मैं फिर भी कहूंगो 70 रुपे के आप SL के साथ इसे trade कर सकते हो अगर इस 70 रुपे को break करते है तभी इसमें get out आईगी और इसमें जो हमारा target होगा ना वो target हमारा है 50 रुपे का target के लिए 70 रुपे के SL के साथ इसे trade करना है और target है 75 रुपी इसका 75 प्लस का और अगर यह अभी क्या price है इसका 18 रुपे 65 पैसे अगर कल की date में 11 से 12 बजे तक यह share इसके मतलब 72 रुपे के आसपा सबस्ट्रेन रहा तभी आपने buy करना है और target 75 प्लस का हमारे बाद टार्गेट आ र वेरी हो तो प्लीस comment box में message करो